नमस्कार, मैं प्रियंका अस्थाना, आप देख रहे हैं VK news. जहां एक तरफ नागरिकता संशोधन कानून को लेकर देश के अलग अलग हिस्सों में विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ राजनीतिक पार्टियां इसके जरिए अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने से भी बाज नहीं आ रही। बीजेपी और शिवसेना की 30 साल पुरानी दोस्ती में दरार क्या पड़ी, शिवसेना ने तो हर मुद्दे पर बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। पहले सीएए का विरोध किया और बाद में जामिया में चल रहे विरोध का समर्थन। बता दें कि नागरिकता संशोधन कानून को लेकर देश में मचे घमासान में अब महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis भी कूद पड़े हैं। पहले उद्धव ठाकरे ने केंद्र सरकार को नसीहत देते हुए कहा कि छात्रों के साथ जो कर रहे हैं वो नहीं करना चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा कि जिस तरह से छात्रों के आंदोलन के कुचलने का काम केंद्र सरकार कर रही है वो एक और जलियांवाला बाग कांड को अंजाम देने की कोशिश करने जैसा है। छात्र एक युवा बम की तरह है। ऐसे में हम केंद्र सरकार से अनुरोध करते हैं कि वो छात्रों के साथ जो कर रहे हैं वो ना करें। जिस पर फडणवीस ने मोर्चा संभालते हुए ट्वीट किया और लिखा कि जामिया विश्वविद्यालय की घटना की तुलना जालियांवाला बाग कांड से करके सीएम उद्धव ठाकरे ने उन शहीदों का बहुत बड़ा अपमान किया है जिन्होंने देश की रक्षा के लिए अपनी जान गंवाई है। इसके बाद ट्विटर वॉर में फडणवीस ने एक 8 सेकंड का वीडियो शेयर किया है, जिसमें कैप्शन में लिखा है कि इस तरह के विरोध को बढ़ावा देकर अब ये स्पष्ट है कि शिवसेना अपने लालच के लिए किस हद तक गिर सकती है। आइए आपको भी सुनाते हैं वो वीडियो जिसे 13,000 से ज्यादा व्यूज मिले हैं, तो वहीं 5,000 से ज्यादा कमेंट। तो सुना आपने कि किस तरह इस वीडियो में छात्र नारे लगा रहे हैं कि हिंदुत्व की कब्र खुदेगी एएमयू की धरती पर, सावरकर की कब्र खुदेगी एएमयू की धरती पर। वैसे देखा जाए तो शिवसेना हमेशा से ही हिंदुत्व चेहरे की पार्टी मानी जाती है। साथ ही शिवसेना के लिए सावरकर भी उनके लिए एक आइडियल हैं। इसीलिए शिवसेना हमेशा से ही सावरकर को भारत रत्न देने की मांग करती रहती है। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि इस वीडियो को देखने के बाद भी उद्धव इस प्रदर्शन का समर्थन करते हैं या नहीं, क्योंकि इस वीडियो में सावरकर और हिंदुत्व दोनों का अपमान किया गया है। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए VK news. ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करें और हमारे चैनल को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें।